MSP से दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल कम हुआ सरसों का दाम। दरअसल तिलहन फसलों में अहम योगदान रखने वाले सरसों की कीमत में भारी गिरावट आई है। राजस्थान की कोटा मंडी में इसका न्यूनतम दाम सिर्फ तीन हज़ार छः सौ एक रुपये प्रति क्विंटल रह गया है। इसका मतलब ये है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य के मुकाबले दो हज़ार उनचास रुपये कम भाव पर किसान इसकी बिक्री कर रहे हैं। सरसों के दाम का इतना बुरा हाल तब है जब भारत खाद्य तेलों का सबसे बड़ा इंपोर्टर है। अब सवाल ये है कि किसान अगर तिलहन फसल भी MSP से दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल कम दाम पर बेचेंगे तो फिर भारत इस मामले में आत्मनिर्भर कब और कैसे होगा। राष्ट्रीय कृषि बाजार के अनुसार राजस्थान की ज़्यादातर मंडियों में अधिकतम दाम MSP से कम है। इससे एक बात तो तय है कि ऑनलाइन मंडी में किसानों को सही दाम नहीं मिल रहा। सरसों राजस्थान की प्रमुख फसल है और देश का अड़तालीस फीसदी सरसों यहीं पैदा होता है। अगर यहीं के किसानों को MSP भी नसीब नहीं होगा तो फिर कोई किसान क्यों इसकी खेती को बढ़ाएगा। साल 2020 से लेकर 2022 तक सरसों उत्पादन करने वाले किसानों को MSP से अच्छा दाम मिल रहा था, इसीलिए इस दौरान रकबा तेजी से बढ़ा। आमतौर पर देश में सरसों का रकबा 70 लाख हेक्टेयर होता था, जो पिछले तीन साल में बढ़कर 100 लाख हेक्टेयर को पार कर गया है। लेकिन अब खाद्य तेलों पर आयात शुल्क कम होने और पूरी सरकारी खरीद न किए जाने की वजह से दाम लुढ़क रहे हैं। अब किसान पछता रहे हैं कि उन्होंने सरसों की खेती की तो क्यों की। जिन किसानों को तिलहन की खेती बढ़ाने के लिए पुरस्कार मिलना चाहिए था, उन्हें सरकारी नीतियों की वजह से कम दाम का दंड मिल रहा है। ऐसे में किसान बेहाल हैं। वहीं अगर भाव की बात की जाए तो सरसों का न्यूनतम भाग भाव मंडियों में छत्तीस सौ एक रुपये तो मैक्सिमम भाव छः हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये के आसपास कोटा की मंडी में देखने को मिला है। वहीं राजस्थान की खानपुर मंडी में न्यूनतम दाम चार हज़ार पचास तो मैक्सिमम चार हज़ार नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिला। वहीं बारां जिले की अटरू मंडी में सरसों का न्यूनतम दाम तीन हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये तो अधिकतम दाम चार हज़ार आठ सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल दर्ज किया गया है। Bureau report, market times TV.